स्वागत है जी आप सबका Chatora Point के एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम ट्राई करने वाले Faasos के रैप।
मतलब इनसे जो है ना हमने बहुत पहले इनकी एक वीडियो बनाई थी, तो आज सोचा कि भाई दोबारा जो है ना इनकी वीडियो बनाते हैं। और मेन तो रीज़न क्या था भाई, इनके पास जो है ना एक ऑफर चल रहा है जिसके बारे में हम आपको भी थोड़ी देर में बताएंगे। बाकी पंकज हमने क्या क्या मंगवाया यार।
भाई तीन तो हमारे पास रैप है और एक राइस बॉल है, वो अब आपको एक एक करके ओपन करके दिखाते हैं कि हमने कौन से रैप मंगवाए हैं और कौन सा राइस बॉल मंगवाया है।
बाकी जी वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना जी, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना भाई तो सब्सक्राइब कर दो यार। तो जी ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं जी कि हमने कौन कौन से जो है ना जी रैप मंगवाए हैं।
रैप हम्म
बाकी अगर पैकेजिंग की अगर आप बात करो तो भाई पैकेजिंग जो है काफ़ी साफ़ सुथरी और बढ़िया है।
सही है, साफ सुथरी है। हम्म
मेन तो है कि भाई पैकिंग मैं जो देखता हूँ ना वो तो ये देखता हूँ कि ब्रांडिंग उसके ऊपर होनी ना मुझे लगता है कि वो बहुत ज़रूरी होती है। और इन्होंने एक चीज़ और कुछ की है, वेज मसाला पनीर, अच्छा नाम उसके ऊपर जो है वो मेंशन कर दिया, ये भी एक अच्छी बात है जी।
मेंशन है, नहीं तो कंफ्यूज ही रहता है बंदा कि कौन सा रैप है।
हाँ सही बात है जी। ये हमारा है चीज़ कॉर्न सालसा रैप।
रैप
तो आपको दिखाते हैं जी इसकी लुक कैसी है। इसको ज़रा फटाफट ओपन कर लेते हैं, ठीक है, और इसमें से बाहर निकालते हैं जी। बढ़िया एकदम फ्रेश जो है ना गर्मा गर्म पैक होकर आया है। अच्छा ऊपर से तो ये ऐसा लग रहा है जैसे वो रोटी होती है ना उसी टाइप का है।
हाँ,
पूरा ही खोल देता हूँ ज़रा, समझ में आ जाएगा क्या क्या। अरे भाई साहब बहुत ज़बरदस्त भरा हुआ है जी।
भरा तो सही हुआ है।
यहाँ से आप देख लो प्याज, स्वीट कॉर्न तो भाई साहब थोक के भाव नज़र आ रहा है यार।
मगर एक बात है, ये जो इन्होंने ये यहाँ पे डिप लगाई है, क्या पहली बाइट में ही आएगी, बाकी में कुछ नहीं देना?
हम्म बाकी में कुछ नहीं आएगा। ये तो मैं भी बहुत ज़्यादा जो है ना सरप्राइज,
यही अगर जरा सा स्प्रेड पूरे में कर देते।
एक पूरी लेयर इस तरीके से स्प्रेड करनी थी मेरे को।
अब जब हम हाफ हाफ खाएंगे तेरे को फ्लेवर आएगा आधे को, या मेरे को नहीं आएगा, एक को आएगा।
हाँ ये नीचे क्या, अरे है है भाई है, लो यार ऐसे ही ऐसे ही माइनस पॉइंट मत निकाल पंकज, सही है ना।
अच्छा है भाई है, चलो नीचे छुपा के दिया हुआ है, पूरी स्प्रेड लगाई हुई है।
<laughs> वो, वो हाँ लगाई हुई है भाई। ये जो माइनस पॉइंट जा रहा था वो सडनली अचानक जो है प्लस में बदल गया।
सही है,
बाकी स्वीट कॉर्न काफ़ी अच्छे से नज़र आ रहा है जी। और I think हम्म हालांकि साथ में प्याज और शिमला मिर्च मेरे को इसके अंदर नज़र आ रहा है।
जो हमने पॉइंट काटे थे वो वापस दे दिए।
प्याज के तो वैसे भी लच्छे डले हुए हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है।
हम्म
और ये मैदा इन्होंने बोला था लेकिन ये मैदा लग नहीं रही भाई,
अच्छा, एक कोई रैप है जिसमें लच्छा पराठा है।
भाई बहुत बढ़िया लग रहा है यार।
हाँ,
तो इसको इससे ज़्यादा नहीं खोलता क्योंकि फिर ये ख़राब हो जाएगा। साथ में जी ये इन्होंने अपना कोई जो है,
तीखा चस्का ये मसाला देते हैं अगर थोड़ा सा और स्पाइसी करना है तो।
हाँ काफ़ी अच्छा होता है, हम ऑलरेडी इसको यूज़ कर चुके हैं जी। अब नेक्स्ट आपको रैप दिखाते हैं जो हमने ये पनीर वाला मंगवाया है, ठीक है।
हम्म
तो इसकी भी आपको लुक दिखा देते हैं जी। अब ये किस तरीके से प्रॉपर ऐसा ही पनीर के भी पीसेस क्या स्वीट कॉर्न की तरह भरे हुए निकलेंगे, मज़ा आ जाएगा, मैं सही बता रहा हूँ।
फिर तो मज़ा आ जाएगा।
इसको हाफ खोलता हूँ ज़रा, ज़रा आराम से खुल जाए जी। और दिख रहा है कि पनीर वगैरह कुछ इसके ऊपर आ रहा है, तो थोड़ा सा और अच्छे से खोल देते हैं जी।
हाँ, कॉर्नर में आ तो रहा है ये एक पनीर का पीस।
यहाँ पे उस तरीके से बाहर नहीं निकला जिस तरीके से था, लेकिन यहाँ देख लेते हैं भाई पनीर के पीसेस हैं और
सही है, मतलब हर बाइट में आपको एक पनीर का पीस आ जाएगा।
हाँ बड़े आराम से आ जाएगा जी। बाकी शिमला मिर्च के अगर आप पीसेस कहो तो काफ़ी अच्छे डले हुए हैं।
हम्म
प्याज कच्चा वाला ये ज़रूर डालते हैं, लेकिन इसके अंदर अगर देखेगा तो ये
हाँ, इन्होंने ये कुछ मिंट मायो टाइप की होती है ना,
मिंट मायड, हाँ उस टाइप की जो है एक सॉस की पूरी लेयर नीचे लगा रखी है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है जी। और पनीर के पीस इतने हैं कि हर बाइट में आपको बड़े आराम से आ जाएगा।
आ जाएगा।
तो जी इसको अब करते हैं सही से बंद। दो तो भाई बहुत ही कमाल के निकले हैं।
आपको दोनों में से कौन सा बढ़िया लगा लुक के हिसाब से कमेंट करके बताना।
हाँ मतलब एक बार दोबारा से खोल के दिखा दूँ जरा, फर्स्ट क्लास समझ में आ जाएगा।
दिखा दे।
ये जैसे पनीर का पूरा फुल है जी, और यहाँ देखो जी स्वीट कॉर्न में।
और ये है जी स्वीट कॉर्न।
नेक्स्ट दिखाते हैं कौन सा रैप है हमारे पास। सेकंड पैकेट भी जी इसको भी ओपन कर लेते हैं जी और आपको दिखाते हैं ज़रा इसके अंदर जो है किस तरीके की पैकिंग आई है।
अच्छा, इसमें तो कटलरी भी आ गई।
और भाई एक बात है, इसके अंदर ये डब्बा बड़ा लग रहा है यार, है ना। टिश्यू पेपर तो उसमें भी थे, और हाँ इसमें ये एक ज़रा स्पून और टिश्यू पेपर अलग से निकला है।
हम्म क्योंकि बाउल है।
एक बाउल है जी, वही सेम तीखा चटपटा मसाला है। और सबसे पहले तो आपको दिखाते हैं जी जो हमने रैप मंगवाया है, ये भी स्वीट कॉर्न वाला ही है, लेकिन ये है जी हमारा मैक्सिकन पोटैटो कॉर्न सालसा। अच्छा इसके अंदर वो आलू के अंदर ही होगा मुझे लगता है।
हम्म
देख लेते हैं जी लुक कैसी आई है जी।
देखते हैं।
थोड़ा सा बढ़िया तो लग रहा है, थोड़ा हैवी भी लग रहा है। खुल जा सिम सिम। बाकी जी आपको रैप कौन सा पसंद है प्लीज़ हमें ज़रा जो है ना आप कमेंट करके।
और दिल्ली एन सी आर में तो ढेरों ब्रांड हैं, वो भी बताना कि आपका फेवरेट ब्रांड कौन सा है।
बहुत
रोल्स किंग है, Faasos है और दुनिया भर के हैं।
कौन सा है? हम्म लो जी ये हमारा आया है जी, ये पराठे वाला है, इसका जो ऊपर का रैप है।
हम्म
और ये भाई साहब बड़ा ज़बरदस्त तीखे मसालों वाला लग रहा है जी।
भाई स्टफिंग अच्छी है, कुछ भी कहो।
इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो
स्वीट कॉर्न भी हैं और वो जो नगेट्स टाइप के होते हैं ना इसमें,
हाँ आलू के जो नगेट्स होते हैं वो है, स्वीट कॉर्न है। और जो सबसे कमाल की चीज़ अलग सी नज़र आ रही है ना, वो ये कोई सॉस है भाई, ये बड़ी कमाल की लग रही है जी।
ये कोई तीखी स्प्रेड है। हम्म
मतलब इसकी तो रंगत ही अगर आप देखो ना कैमरे में नज़र आ रही है, बहुत ही अलग नज़र आ रही है जी।
अलग है, आ रही है।
बाकी जी स्वीट कॉर्न काफ़ी अच्छा डला हुआ है, सेम वही ऊपर से साथ में थोड़ा सा कच्चा मसाला वगैरह, प्याज, बढ़िया लग रहा है भाई,
मेरे को तो इम्प्रूव्ड लग रहे हैं पिछली बार से, स्टफिंग बढ़ा दी है इन्होंने लग रहा है।
है ना। पिछली बार से बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लग रही है। और पराठा भी जो है ना, अच्छा एक बात है, मैदा कह के भी वो प्योर मैदा लग नहीं रहा है, उसके अंदर हल्का फुल्का आटा मुझे लगता है यूज़ कर रखा है जी।
हम्म सही में
बहुत बढ़िया यार, देखो क्या ही बढ़िया लग रहा है। चलो जी एक लास्ट हमारी चीज़ और रह गई, आपको वो भी दिखा देते हैं। ये हमारा था जी राइस,
ये हैदराबादी खास राइस पनीर वाले नहीं है।
हम्म हाँ पनीर वाला है जी। ये कुछ हैदराबादी स्टाइल का है जी। जितनी इमेज में जो पनीर के पीस नज़र आ रहे थे ना बड़े बड़े <laughs> वैसे इसमें नज़र नहीं आ रहे हैं।
हम्म वो फोटोशूट के लिए होते हैं बस।
हाँ सही बात है, धोखा होता है या फिर पब्लिक को वो करने के लिए, इम्प्रेस करने के लिए। पनीर के पीसेस जी मसालेदार हैं, ऊपर अगर आप देखो तो काफ़ी अच्छे से मसाले वगैरह लगाए हुए हैं।
वही पनीर टिक्के वाली मैरिनेशन है।
हाँ और शिमला मिर्च वही देख, यही ना, यही मेरे ख्याल से वो रैप में डाल देते हैं,
ये बड़े ब्रांड यही तो कर रहे हैं।
है ना। सेम चीज़ की दो तीन चीज़ें बना दी। बाकी जी नीचे राइस काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हैदराबादी कहा है तो इसलिए उसको थोड़ा सा मसालेदार बना रखा है।
हम्म कुछ बिरयानी टाइप का लुक कर रखी है।
हाँ कुछ तो लुक उसकी जो है ना थोड़ी सी चेंज कर रखी है, और थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि जैसे ऊपर कुछ ग्रेवी सी डाली हुई है, वो जब नीचे हम देखेंगे तो पता चलेगा।
हम्म
बाकी ये देख रहे हो अंकल, मसाले वगैरह जो है ना काफ़ी अच्छे, वो बिरयानी टाइप का बनाकर ऊपर पनीर के पीसेस डाल रखे हैं जी।
हाँ,
टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा।
चलेगा।
जी अब फूड टेस्ट करने की और शुरुआत करने लगे हैं जी हम।
Cheesy corn salsa wrap.
ठीक है, टेस्ट करते हैं जी और आपको बताते हैं कि जी इसका स्वाद कैसा है।
हम्म
चल भाई देखो इसमें ना प्लस पॉइंट भी है, माइनस पॉइंट भी है। प्लस पॉइंट ये है कि स्टफिंग बहुत ज़बरदस्त भरी हुई है। माइनस पॉइंट जो है ना, ये इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर नहीं आया।
हम्म मतलब वो जो चीज़ी डाल रखना है, एक तो उसका फ्लेवर पता चल रहा है और बाकी आपको कॉर्न वगैरह के क्रंच आएंगे।
हम्म अच्छा, जो चीज़ी भी डाल रखा है मेरे ख्याल से वो मायो है, क्योंकि उसके अंदर जो है ना हल्की हल्की सी जो खटास आ रही है वो साफ पता चल रही है। और जो इसके अंदर जो इन्होंने जो सॉस यूज़ करी ना स्वीट कॉर्न के साथ में जो मसालेदार, जिसको हाँ वो जो है ना उसके अंदर केचप का ज़्यादा फ्लेवर आ रहा है, ना कि वो सालसा वाला जो फ्लेवर आता है ना, जो थोड़ा सा स्पाइसी हो, तीखापन जो महसूस होना चाहिए, वो थोड़ा सा लाइट है।
हम्म चीज़ी कॉर्न सालसा जो है, सालसा डिप जो होगी। हम्म और वैसे इसका इंडिविजुअल का प्राइस है one sixty five rupees.
next हम ट्राई करने लगे जी पोटैटो कॉर्न वाला जो था।
Mexican corn potato salsa wrap, मतलब इसमें पोटैटो ऐड हो गए, बाकी वही सब होगा,
हम्म क्योंकि इसीलिए इसको साथ में कर रहे हैं कि ताकि दोनों में जो है ना हमें फर्क समझ में आए कि भाई कौन सा ज़्यादा बेहतर है।
फर्क पता चल सके।
और अगर एक बात जो सबसे अच्छी लग रही है, थोड़ा सा प्राइस का भी फर्क है, लेकिन ये थोड़ा सा हैवी ज़्यादा है।
अब ट्राई करते हैं, हैवी है, ट्राई करते हैं
चलो टेस्ट करते हैं।
भाई।
बस
इसमें ना नगेट्स के फ्लेवर जो है ना वो और बढ़ गए, और थोड़ा सा मेरे को तीखा और ज़्यादा लगा ये।
हम्म थोड़ा सा तीखा ज़्यादा है, थोड़ा सा वो आलू का जो फ्राई करेगा, जो नगेट्स का जो फ्राई करेगा फ्लेवर है वो ज़्यादा है।
हम्म जो ये वाला जो रैप बना हुआ है ना, ये कॉर्न वाले से तीखा है, स्पाइसी है।
काफ़ी अच्छा बढ़िया है भाई ये, मैं फिर भी जो है ना दोबारा भी ट्राई कर सकता हूँ। एक तो हैवी है, मज़ेदार है।
हम्म
अच्छा इसमें जो था प्योर मैदा जो बेस था वो मैदे वाला था, और ये था परोठे वाला।
लच्छा पराठा टाइप है।
हालांकि कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, मैं आपको साफ बता दूँ, वो कहने के लिए परोठे की शेप है, अदरवाइज सेम ही जो है ना बेस का फ्लेवर बिल्कुल सेम आ रहा है।
और इसका प्राइस है जी दो सौ उन्नीस रुपये।
दो सौ उन्नीस रुपये, तो प्राइस भी तो फिर ज़्यादा हो गया।
हम्म
नेक्स्ट हम ट्राई करने लगे हैं जी मसाला पनीर टिक्का रैप। और मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि हमने बहुत स्टार्टिंग में जो है ना इनकी वीडियो बनाई थी।
उसमें ना हमने मेनली इनके बेस जितने भी वेरिएंट आते हैं ना उसका कंपेयर किया था। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो जाके जरूर देखना।
वो वीडियो अगर मेरे को लगता है कि वो वीडियो ना अगर आपने Faasos नहीं ट्राई कर रखा तो वो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदे वाली रहेगी।
हम्म
आप प्लीज़ वो वाली वीडियो जाके ना जरूर देखना। बाकी जी इसको टेस्ट करते आ जाओ।
ये कुछ बढ़िया है, मतलब पहली बाइट में ना फ्लेवर महसूस हुए कि कुछ अलग चीज़ ट्राई करी है।
हम्म मज़ेदार, बहुत बढ़िया।
इसमें इनका पनीर टिक्के का फ्लेवर भी अच्छा आ रहा है और जो इन्होंने वो लगा रखे ना मिंट सॉस, उसका फ्लेवर भी अच्छा खासा आ रहा है।
हम्म उसका फ्लेवर भी अच्छा आ रहा है। मतलब अभी तक इन तीनों में से नंबर वन जो है ये पनीर वाला है जी, सेकंड नंबर पे ये पोटैटो विद स्वीट कॉर्न वाला है और थर्ड नंबर पे ये वाला है जी।
हम्म और थर्ड में वो है,
इसका कितना प्राइस है?
और इसका प्राइस है one seventy nine rupees.
One seventy nine, और ये था वन सिक्सटी नाइन और ये था दो सौ उन्नीस रुपये।
हम्म उन्नीस रुपये।
तो भाई ये वन सेवेंटी नाइन वाला जो है ना काफ़ी अच्छे फ्लेवर है, और अगर उसके बाद कोई ट्राई हमारे हिसाब से ये ज़्यादा बेहतर है जी।
फ्लेवर अच्छे आएंगे आपको।
बाकी हर किसी का अपना अपना टेस्ट होता है जी, किसी को भिंडी बहुत पसंद होती है और किसी को भिंडी किसी को भिंडी की शक्ल भी नहीं अच्छी लगती, मैं सही बताऊं तो, ठीक है ना।
<laughs> और किसी को टिंडे। हाँ सही में
तो नेक्स्ट हमारा रह गया ये राइस बॉल, पानी पी लेते हैं उसके बाद इसको ट्राई करते हैं। तो जी इसको भी अब जो है ना ट्राई करते हैं। थोड़ा सा पनीर ले लिया है, थोड़े से ले लिए जी चावल, करें टेस्ट।
ट्राई करते हैं।
वो हैदराबादी वर्ड इस्तेमाल करने से ही ना थोड़ा सा समझ में आ गया था कि इसको ये इन्होंने राइस को बिरयानी वाला फ्लेवर दे रखा और काफ़ी अच्छा है।
हम्म बिरयानी लोग वो दे रखा है फ्लेवर।
ये नहीं कहूँगा कि बहुत ही कमाल का है, बिल्कुल बिरयानी का ही टेस्ट आ रहा है।
हम्म अब इन्होंने क्या कर रखा है, जैसे बिरयानी मसाला वगैरह जो आता है ना वो यूज़ करके इसके राइस बना रखे ताकि उसका अरोमा आ सके।
हम्म
बाकी आपके साथ इसमें पनीर टिक्का के कुछ पीसेज हैं।
और इसके अंदर ना मेरे को एक जो और छोटी सी माइनस पॉइंट वाली जो बात लग रही है वो ये है कि ऊपर ऊपर जो इन्होंने छः सात छोटे छोटे पनीर के पीस डाल रखे हैं ना, अगर आपने वो हर बाइट में ले लिया पनीर तो छः सात बाइट के बाद आपको पनीर <laughs> मिलेगा ही नहीं, सिर्फ राइस और राइस रह जाएगा।
हम्म मिलेगा नहीं।
तो मुझे लगता है वो एक थोड़ी सी जो है ना,
या तो पनीर के पीसेस बढ़ाने चाहिए या इनको कुछ ग्रेवी ऐड करनी चाहिए कि राइस थोड़ा सा गीला लगे।
या इसके साथ में हल्की सी अलग से एक डब्बी में थोड़ी सी ग्रेवी दें, मतलब जो भी है, या तो बेस में डालें, क्योंकि मेरे को बेस में भी ना, हाँ काफ़ी ड्राइनेस है, नीचे तो ग्रेवी है ही नहीं और नीचे तो पनीर के पीसेस भी नहीं है, तो वो भी थोड़ा सा जो है ना ये माइनस में जाएगा।
हम्म और नीचे जो पीस है ना वो नीचे काफ़ी ड्राइनेस है उसके अंदर। हम्म
और इसका प्राइस क्या है पंकज?
two thirty nine rupees.
देखो जी टेस्ट कर सकते हो क्योंकि मुझे तो बहुत पसंद आया है
टेस्ट कमाल का, टेस्ट अच्छा है, मतलब एक बार ट्राई करके देखोगे तो हो सकता है आपको भी अच्छे लगे।
बिल्कुल। अब आपको ऑफर बता देते जी क्या हमें ये ऑफर में मिला है।
स्विगी में चल रहा है जी buy one get one free. अब ये दोनों रैप मैंने मंगवाए एक के साथ एक, और सो मैंने मंगवाया एक के साथ एक ही।
हम्म मैंने इस वाले के साथ ही पोटैटो और स्वीट कॉर्न वाले के साथ में ये जो है, अब इसमें क्या होगा, आपको प्राइस उसका पड़ेगा, जैसे ये दो सौ उन्नीस था, ये दो सौ उनतीस है, तो आपको दो सौ उनतीस का पे करना पड़ेगा, प्लस जो भी टैक्स होगा वो मिनिमम रेंज वाला फ्री हो जाएगा जी।
हम्म वो मिनिमम रेंज वाला फ्री हो जाएगा। और भाई कब तक ऑफर है कब तक नहीं ये आप देख लेना,
बाकी जी स्विगी में जाके चेक जरूर करना, आपको ऑफर मिला या नहीं मिला, ये भी जो है ना आप हमें कमेंट करके जरूर बताना।
उससे हमें भी आइडिया होगा कहाँ पे मिल रहा है और कहाँ पे नहीं मिल रहा ऑफर।
थोड़ा सा क्या है ना, हम ये जानना चाहते हैं कि इस तरीके की ऑफर वाली वीडियो हम बनाएं या नहीं बनाएं। ज़्यादातर लोगों को ये ऑफर मिल भी रहा है कि नहीं मिल रहा, क्योंकि फिर कई लोग कह देते हैं अरे हमारे यहाँ पे तो है नहीं, हमें क्या फ़ायदा हुआ।
हम्म
तो यार थोड़ा सा कमेंट करने में क्या जाता है, एक कमेंट कर देना कि हाँ भाई हमारे यहाँ पे ये ऑफर मिल रहा है।
और इस तरीके के और ऑफर वाली वीडियोस आप देखना चाहते हो या नहीं देखना चाहते ये भी जरूर बताना।
बिल्कुल, इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं जी, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Bye bye.
Video पसंद आई है तो भाई वीडियो को लाइक शेयर और यार चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना यार।